मोदी सरकार टू की पहली वर्षगांठ पर बीजेपी की ओर से देश भर में वर्चुअल रैलियों का आयोजन किया जा रहा है। वहीं प्रदेश में दूसरी वर्चुअल रैली हुई है। इस दौरान भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने जोधपुर और बीकानेर संभाग के कार्यकर्ताओं को वर्चुअल रैली के ज़रिए संबोधित किया। अपने संबोधन की शुरुआत में नड्डा ने गलवान घाटी घटना का संदर्भ देते हुए कहा कि आज समय गमगीन है। उन्होंने कहा कि वे अपनी ओर से और अपनी पार्टी की ओर से शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं और उनके परिवारों को भरोसा दिलाते हैं कि उनके सपूतों की शहादत व्यर्थ नहीं जाएगी। वहीं नड्डा ने कहा कि मोदी सरकार ने एक साल के काम को पिछले कार्यकाल के काम से अलग करके नहीं देखा जा सकता। उन्होंने कहा, मोदी सरकार ने छह दशक का काम छह साल में पूरा कर दिखाया है। रैली को नड्डा से पहले भाजपा के प्रदेशाध्यक्ष सतीश पूनिया और पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने भी संबोधित किया।